कक्षा 10 के विज्ञान के सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक बताने वाले हैं। फ्रेंड्स, यदि आप बोर्ड के एग्ज़ाम में टारगेट बनाए हैं कि 70 में 70 नंबर विज्ञान में लाएं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास होने वाला है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को पूरे किताब का संपूर्ण इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताने वाले हैं जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में यही प्रश्न आने वाला है। फ्रेंड्स, यदि आप बोर्ड के एग्ज़ाम में 95% लाने का टारगेट रखे हैं तो आप आसानी से इस वीडियो को देखने के बाद अपने टारगेट को प्राप्त कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज आप सभी को मात्र 50 ऐसे टॉपिक बताएंगे जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में यही टॉपिक और यही प्रश्न बार-बार आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में आता है। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे पहला है रसायन विज्ञान। रसायन विज्ञान में जितने प्रश्न हैं और जितने टॉपिक्स आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में हर साल प्रश्न आता है वही प्रश्न बताने वाले हैं। फ्रेंड्स देखिए, आपको क्या है कि रसायन विज्ञान में जो पहला चैप्टर है रासायनिक समीकरण, आप इस टॉपिक को जरूर पढ़ के जाइएगा कि रासायनिक समीकरण क्या होता है, रसा संतुलित समीकरण के बारे में। ठीक है, ये इतना इम्पोर्टेंट है आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए कि यहाँ से प्रश्न बनता ही बनता है। तो आपको पहले टॉपिक क्लियर करना चाहिए कि रासायनिक समीकरण होता क्या है, इसे ज़रूर आप पढ़ें। फिर इसके अलावा संतुलित रासायनिक समीकरण क्या है, इसे भी आपको पढ़ना अनिवार्य है। अगला टॉपिक आपका है सबसे इम्पोर्टेंट रासायनिक समीकरण के प्रकार। फ्रेंड्स, आप ये रासायनिक समीकरण जो है सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स कि इस समीकरण के कितने प्रकार हैं, इसमें कौन-कौन सा समीकरण सबसे ज़्यादा बोर्ड के एग्जाम में पूछा जाता है, यहाँ पे आप ध्यान दे सकते हैं। फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्जाम में संयोजन अभिक्रिया आता है, बार-बार आता है, जिसे हम योगात्मक अभिक्रिया के नाम से भी जानते हैं। संयोजन अभिक्रिया का मतलब क्या होता है कि जैसे दो पदार्थ रहेगा ए और बी, ये आपस में मिलकर क्या होता है, एक नया पदार्थ बनाता है, एक नया पदार्थ बना जाता है ना, ए बी बनाता है नया पदार्थ, ये संयोजन अभिक्रिया कहलाता है। इस अभिक्रिया का जरूर आप पढ़ लीजिएगा। इसके साथ में आपके बोर्ड के एग्जाम में वियोजन अभिक्रिया बार बार पूछता है, तो इस टॉपिक को आप जरूर क्लियर करके जाइए। इसके साथ में विज्ञान में आपके हमेशा पूछता है विस्थापन अभिक्रिया क्या होता है, ये पढ़ लीजिए। साथ में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये आ गया, ठीक है, उदासीनीकरण अभिक्रिया, ठीक है, इसे आप जरूर पढ़ के जाइएगा, उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या है। इसके साथ में आपको उपचयन पढ़ना है, अपचयन अभिक्रिया पढ़ना है। तो फ्रेंड्स, जितने भी टॉपिक आपको बता रहे हैं, ये टॉपिक आप जरूर क्लियर करके जाइए। यही सब प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आता है, ठीक है।
चलिए अगले देखते हैं। अब देखिए आपको क्या करना है कि अम्ल, क्षार और लवण से कौन कौन सा टॉपिक को पढ़ना है। अम्ल, क्षार और लवण जो दूसरा चैप्टर आपका है, इसमें आपको क्या करना है कि अम्ल, क्षार और लवण, अम्ल क्या होता है, क्षार क्या होता है, लवण क्या होता है, इसका गुण एवं उपयोग, ठीक है, और साथ में इसका परिभाषा, ये जरूर पढ़ के जाइएगा। अम्ल, क्षार, लवण का गुण क्या होता है, इसका उपयोग क्या है, ठीक है। इसके अलावा जो होता है पीएच पैमाना, पीएच पैमाना क्या होता है, जैसे पीएच प्लस आप पढ़े होंगे ना, इस पर सवाल भी पूछता है, ठीक है। और इसका पीएच का दैनिक जीवन में उपयोग क्या है, जैसे आपका दंत क्षय हुआ और पेट में एचसीएल की मात्रा पाई जाती है, इसका उपयोग दैनिक जीवन में क्या होता है, इसको जरूर आप पढ़ के जाइएगा। इसके अलावा देखिए आपको क्या करना है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड की बनाने की विधि जरूर पढ़िए, पढ़ के जाइएगा। देखिए सोडियम हाइड्रोक्साइड को फार्मूला होता है एन ए एच फोर होता है, N A O H two sodium hydroxide का सूत्र याद कर लीजिए। इसके अलावा ये किस प्रकार से बनता है ये पढ़ के आपको बोर्ड के एग्जाम में जाना है। अब इसका अगला टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक देखिए, विरंजक चूर्ण। विरंजक चूर्ण का रासायनिक फार्मूला क्या होता है, जैसे C A O C L two होता है ना, इसका रासायनिक फार्मूला पढ़ के जाइए। साथ में इसके बनाने की विधि जरूर पढ़ के जाइएगा और इसका उपयोग, ये तीन चीज़ जरूर पढ़ना है। इसके अलावा बेकिंग सोडा को बनाने की विधि, इसका उपयोग, और आपको इम्पोर्टेंट ये है plaster of Paris. Plaster of Paris का फार्मूला याद कर लीजिए, इसको कैसे बनाया जाता है, इसको पढ़ना है, ठीक है। तो देखिए आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड, विरंजक चूर्ण हुआ, बेकिंग सोडा, प्लास्टर ऑफ से पेरिस जो है, ये चार पॉइंट जो है इसको बनाने की विधि पढ़ना है। देखिए क्या पढ़ना है, विधि पढ़ लीजिए। फिर इसके अलावा इसका सूत्र याद कर लीजिए, ठीक है, इसका सूत्र क्या होता है, फिर इसका उपयोग, ये तीन पॉइंट आप जरूर पढ़ के बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। तो आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो टॉपिक था अम्ल, क्षार और लवण में, इन सभी पॉइंटों का आप जरूर पढ़ के जाइएगा। सिर्फ अम्ल, क्षार, लवण में बस सिर्फ इन प्रश्नों को आप पढ़ के जाइए। आप बोर्ड के एग्जाम में सिर्फ इसी पॉइंट में से आपको बोर्ड के एग्जाम में सवाल देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। अब देखिए आपका अगला चैप्टर आता है धातु अधातु। धातु अधातु में क्या पढ़ना है, आपको पढ़ना है कि धातु क्या होता है, धातु के गुण क्या होते हैं, अधातु के गुण क्या होते हैं। दोनों धातु अधातु के गुण आपको पढ़ के जाना है। जैसे आपका देखिए एल्युमिनियम क्या है, धातु है, अधातु में फास्फोरस हो जाएगा, ये अधातु हो जाएगा, ठीक है। कार्बन क्या है, अधातु हो जाएगा। तो इसके गुण पढ़ना है, ठीक है। अब इसके साथ में सक्रियता श्रेणी, सक्रियता श्रेणी आपको बार बार पढ़ा है कि सक्रियता श्रेणी के बारे में जरूर पढ़ के जाइएगा कि जैसे आपका कॉपर सल्फेट है, जल से क्रिया करेगा तो क्या बनता है। सक्रियता श्रेणी में आप पढ़ेंगे सबसे ज़्यादा सक्रिय कौन सा होता है, पोटेशियम होता है, फिर इसके अलावा सो, सोडियम होता है, फिर इसके बाद मैग्नीशियम। इस तरह आप पढ़े होंगे ना।
जैसे पोटेशियम, सोडियम, मैग्नीशियम इस क्रम में आता है तो सबसे सक्रिय है, जैसे जैसे आप नीचे आते रहेंगे सक्रियता श्रेणी घटती रहती है। तो इसको जरूर आप पढ़ के जाइएगा। सक्रियता श्रेणी के बारे में बहुत प्रश्न यहाँ से बनता है ना कि सक्रियता श्रेणी के बारे में। इसके अलावा आपको पढ़ना है निस्तापन, इस पर टिप्पणी लिखने के लिए बोर्ड के एग्जाम में पूछता है, टिप्पणी लिखिए। इसके अलावा भर्जन जो होता है, भर्जन आप पढ़ के जाइए। संक्षारण, विकृति, गंधिता, इन चारों में से आपको एक दो के बारे में टिप्पणी लिखने के लिए आता है, कम से कम चार नंबर का आएगा, ठीक है। दो देता है, दोनों को करना रहेगा और चार नंबर का ये रहेगा। निस्तापन देता है, भर्जन देता है, संक्षारण, विकृति, गंधता, इन चारों पॉइंटों में से आपके बोर्ड के एग्जाम में हर साल प्रश्न देखने के लिए मिलता है, तो इसको आप क्लियर करके जाइएगा, ठीक है। अब देखिए फिर आपका अगला नंबर जो चौथा नंबर का जो चैप्टर है, इसमें कौन कौन सा प्रश्न पढ़ना है, किन टॉपिक को ध्यान देना है। देखिए आपको पहले पढ़ना है सहसंयोजी आबंध क्या होता है, इसको जरूर आप क्लियर करके जाइएगा सहसंयोजी बंध के बारे में। फिर इसके अलावा सजातीय श्रेणी, सजातीय श्रेणी का मतलब होता है एक श्रेणी में कौन कौन सा एक जाति को होते हैं वो सजातीय श्रेणी में होता है, उसको आप जरूर पढ़ लीजिएगा। इसके बाद क्रियात्मक समूह के अंतर्गत देखिए किसको किसको पढ़ना है आपको। क्रियात्मक समूह में हाइड्रोजन पढ़ लीजिएगा, एल्कोहल का समूह पढ़ लीजिए, कीटोन के बारे में, एल्डिहाइड और एल्केन और एल्काइन, ये जितने भी आपको छह पॉइंट बताए हैं इसको जरूर आप क्लियर करके जाइएगा। इसी में से प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आता है जी, ठीक है। जो प्रश्न यहाँ बताया जैसे हाइड्रोजन के बारे में, alcohol, ketone, aldehyde, alkane, alkyne को पढ़ के जरूर जाइएगा। इसके साथ में आपको क्या पढ़ना है, संतृप्त और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन क्या होता है, संतृप्त हाइड्रोकार्बन क्या है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन क्या है, इसे आप जरूर पढ़िएगा, इसको आप क्लियर करके जाइए। इसके साथ एथेनॉल, एथेनोइक अम्ल के बारे में पढ़िए। अब साबुन और अपमार्जक, इसको तो आप जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। फिर इसके बाद दहन क्या होता है, ऑक्सीकरण क्या होता है, ये सब पॉइंट। सिर्फ कार्बनिक जो यौगिक होता है इसमें जितने भी पॉइंट बताएं, सिर्फ इतने पॉइंट को आप क्लियर करके बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। हंड्रेड परसेंटेज फ्रेंड्स आपको गारंटी देते हैं कि रसायन विज्ञान के जितने भी प्रश्न बनते हैं सिर्फ इसी टॉपिक से और यही प्रश्न को रिपीट करके आपके बोर्ड के एग्जाम में देता है एग्जामिनर, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको रसायन विज्ञान के सभी टॉपिक क्लियर हो गया होगा। चलिए अब अगले पॉइंट को देखते हैं, भौतिक विज्ञान के प्रश्न को, ठीक है। जो विज्ञान होता है जिसमें से आपके सवाल भी ज़्यादा पूछे जाते हैं बोर्ड के एग्जाम में, उस पॉइंट को देखते हैं। देखिए भौतिक विज्ञान में क्या करना है कि पहला जो चैप्टर चालू होता है परावर्तन अपवर्तन, उसमें से आपको अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण के बारे में पढ़ना है। अब देखिए अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण, तो अवतल दर्पण से पता है कि छह प्रतिबिंब बनता है, उत्तल दर्पण से सिर्फ एक ही प्रतिबिंब बनता है। तो इसके बारे में, प्रतिबिंब के बारे में, अवतल और उत्तल दर्पण का सूत्र, जैसे अवतल उत्तल दर्पण के लिए एक ही सूत्र होता है, वो पता होगा one upon F equal to one upon V plus one upon U, यही होता है ना। अवतल हो या उत्तल दर्पण दोनों के लिए एक ही फार्मूला होता है, इसके बारे में पढ़ना है। अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण का जो आवर्धन है इसका, इसके बारे में पढ़ के जाइएगा।
इसके अलावा इसके प्रतिबिंब, जो छह प्रतिबिंब बनता है उसको आप क्लियर करके जाइए। उत्तल दर्पण का एक प्रतिबिंब बनता है उसको क्लियर करके जाइए। तो आपको पहले चैप्टर में, भौतिक विज्ञान के पहला चैप्टर में सिर्फ इतना ही आपको पॉइंट पढ़ के बोर्ड के एग्जाम में जाना है, ठीक है। इस पॉइंट को ध्यान दीजिएगा। इसके अलावा आप अपवर्तनांक पे चलाइए। जो अपवर्तन होता है, अपवर्तन के नियम, तो अपवर्तन के दो ही नियम होते हैं, इसको पढ़िए। फिर इसके बाद अपवर्तनांक क्या होता है, इसका फार्मूला याद रखिए और इस पर एक आध दो क्वेश्चन आप जरूर हल करके चले जाइएगा। और फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा कि अवतल दर्पण उत्तल दर्पण से एक सवाल इस फार्मूला पे जरूर आता है, तो आप एक दो प्रश्न आप जरूर हल कर लीजिएगा। अवतल दर्पण पे एक एक सवाल और उत्तल दर्पण पे एक सवाल, ठीक है, यही प्रश्न आपके एग्जाम में आता है। अब देखिए इसके बाद आता है उत्तल और अवतल लेंस। देखिए उत्तल लेंस से आप सभी को पता है कि छह प्रतिबिंब बनता है, अवतल से सिर्फ एक प्रतिबिंब, सिर्फ सिर्फ इसका उल्टा होता है, ठीक है। अब देखिए इसका प्रतिबिंब कैसे बनता है, इसका सूत्र पढ़ लीजिए, फिर इसके लिए आवर्धन क्षमता के बारे में पढ़ के जाइए, तो ये चैप्टर आपको क्लियर हो जाएगा कि उत्तल और अवतल लेंस के बारे में, ठीक है। और इस पे देखिए उत्तल दर्पण से एक सवाल, उत्तल लेंस से एक सवाल और अवतल लेंस से एक एक सवाल आप हल कर लीजिएगा, और आवर्धन से संबंधित एक सवाल आप हल कर लीजिएगा बोर्ड के एग्जाम के लिए, ठीक है। जितने भी पॉइंट बता रहे हैं सिर्फ इन पॉइंटों का आप क्लियर करके बोर्ड के एग्जाम में जाइए फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए अगला आपका चैप्टर चालू होता है मानव नेत्र। अब मानव नेत्र में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, जहाँ से आपके बोर्ड के एग्जाम में आता है। मानव नेत्र में आपको क्या करना है, निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष, ये तो हंड्रेड परसेंटेज इस साल मान के चलिए कि 2024 का जो बोर्ड का एग्जाम हो होने वाला है उसमें ये प्रश्न निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष क्या होता है, इसे जरूर आप पढ़ के जाइएगा, ये बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज आएगा। इसका कारण क्या है और इसका कैसे निवारण करते हैं, इसको आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा विक्षेपण, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण और प्रकिरण, इसको जरूर पढ़ लीजिएगा कि विक्षेपण क्या है, प्रकिरण क्या है। तो जितने पॉइंट बता रहे हैं इसको एक जगह लिख लीजिए और इसे जरूर आप क्लियर करके जाइए। यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा, बार बार बता रहे हैं, ठीक है। अब देखिए आप अगला देखते हैं विद्युत से संबंधित। विद्युत जो चैप्टर है, इस चैप्टर में कौन कौन सा प्रश्न आपको पढ़ना है, किस, बस देखिए कितने पॉइंट है, एक दो तीन चार पाँच, सिर्फ इस चैप्टर से पांच पॉइंट को ध्यान देना। कौन कौन सा, धारा पढ़िए, धारा का फार्मूला याद रखिए। इसके अलावा विभवांतर पढ़िए, विभवांतर का फार्मूला प्रश्न को याद करके जाइएगा। अब इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स क्या करना है आपको, ओम का नियम देखिए, ठीक है। अगला टॉपिक है ओम का नियम। ये भी आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से बनता है कि ओम का नियम, ठीक है। आप ओम का नियम में संबंध ये जरूर पूछता है, इसको आप जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए आपको क्या पढ़ना है कि प्रतिरोध का संयोजन, जैसे आपको समांतर श्रेणी श्रेणी क्रम यानी समांतर क्रम, ये समांतर क्रम होगा, समांतर क्रम और श्रेणी क्रम। इस पे आपको फार्मूला के साथ साथ इस पे सवाल जरूर पूछता है आपके बोर्ड के एग्जाम में, ठीक है। इसके अलावा देखिए पी वी आई आर, इसका मतलब पी मतलब पावर, we मतलब वोल्टेज, आई मतलब करंट और आर मतलब प्रतिरोध। तो पी वी आई आर में संबंध, जैसे आपको पता होगा पी इक्वल टू क्या होता है, वी आई होता है, आई स्क्वायर आर होता है, वी स्क्वायर बाई आर होता है। ये होता है फार्मूला ना, तो यही संबंध इसको आपको पढ़ना है और इस पर जरूर आप सवाल प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। सबसे ज़्यादा सवाल इसी इस वाले फार्मूला पूछता है, इसको जरूर आप क्लियर करके ही बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा, इस पर सवाल जरूर पूछता है। इसके अलावा विद्युत धारा का जो ऊष्मीय प्रभाव होता है इसके बारे में आप पढ़िए। ऊष्मा का प्रभाव जो पड़ता है इसका फार्मूला आप जरूर पढ़ के जाइएगा, इस पर फार्मूला भी पूछता है, ठीक है। ऊष्मा का मात्रा क्या होता है, कैलोरी होता है, इसे आप याद रख के जाइए, ठीक है। या इसके अलावा ऊष्मा का मात्रक जूल भी होता है और दूसरा रूप में कैलोरी भी होता है, तो इसको जरूर आप पढ़ के जाइएगा। तो विद्युत में सिर्फ जितने भी पॉइंट बताए हैं इन पॉइंटों का आप क्लियर करके जाइए, आप बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज सभी सवाल आप सही करके आएंगे, ठीक है। अब देखिए आपका अगला क्या है कि विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव क्या होता है, ठीक है। अब पढ़ना है आपको विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, जो कि अगला चैप्टर है। इसमें आपको चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है इसके बारे में आपको पढ़ना है। चुंबकीय बल रेखा सबसे इंपॉर्टेंट ये है इस साल 2024 के लिए कि चुंबकीय बल रेखा क्या होती है, इसके बारे में आपको सबसे ज़्यादा पढ़ के जाना है, ठीक है। फिर इसके बाद परिनालिका, परिनालिका के बारे में आप सभी को पढ़ाएंगे, जैसे एक ये होगा, ठीक है, बेलन के आकार का कुचालक पदार्थ होगा, इस पर आप क्या करते हैं कि एक वायर लपेट के बैटरी से जोड़ देते हैं, तो ये क्या करता है, परिनालिका की भांति व्यवहार करता है। इसी के बारे में पढ़ के जाना है आपको, ठीक है। फिर इसके अलावा चुंबकीय क्षेत्र में किसी विद्युत धारावाही चालक पर बल यानी F equal to B I L, ये फार्मूला का निगमन और इसको पढ़ के आपको जरूर जाना है, ठीक है। ये होता है फार्मूला, इसको पढ़ लीजिएगा। फिर इसके अलावा सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम जरूर पढ़ना है आपको कि फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम क्या है, उसमें कौन सी अंगुलियां किसको दर्शाता है, इसको जरूर आप पढ़ के जाइएगा, ठीक है। तो जितने भी पॉइंट बताए हैं आपको ये सभी आप जरूर क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आपका अगला स्टार्ट होता है जीव विज्ञान। देखिए जीव विज्ञान में बस इतने ही जितने टॉपिक लिखे सिर्फ इतना टॉपिक भी पढ़ लेंगे ना तो आपको हंड्रेड परसेंटेज किसी प्रकार का जीव विज्ञान में एक भी प्रश्न इससे बाहर नहीं जाने वाला है, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या करना है जीव विज्ञान में कि सबसे पहले आप श्वसन के बारे में, और श्वसन जैसे पौधों में श्वसन, जंतुओं में श्वसन किस प्रकार से होता है। अब देखिए जंतुओं में जो श्वसन होता है फेफड़ों के द्वारा, फेफड़ा चित्र बनाइए और फेफड़ा के बारे में पढ़ लीजिए। फिर इसके बाद आप हृदय के बारे में पढ़िए, ठीक है। इसके बाद पाचन, ये देखिए आपको फेफड़ा के बारे में जरूर पढ़ के जाना है, पाचन और हृदय के बारे में। ये फेफड़ा, पाचन, हृदय, इसमें से बोर्ड के एग्जाम में एक प्रश्न जरूर देखने के लिए मिल जाता है। फिर इसके अलावा उत्सर्जन तंत्र के बारे में पढ़िए। उत्सर्जन में जैसे वृक्क, वृक्क का चित्र बनाना सीख लीजिए और वृक्क का चित्र के साथ साथ उसकी संरचना, उस ठीक है, उसकी कार्यविधि, ये पढ़ के जाना था। देखिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले फेफड़े के बारे में पढ़िए, पाचन के बारे में, पाचन जैसे आहार नाल होता है, कैसे भोजन पचता है, उसकी पूरी क्रिया के बारे में, फिर हृदय की संरचना के बारे में पूरा पढ़ लीजिए। फिर इसके बाद वृक्क के बारे में जरूर पढ़ के जाइएगा। तो ये जितने भी पॉइंट, चार पॉइंट इसमें बता दिए, ये आप जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। इसके बाद पादप हार्मोन, पादप में हार्मोन के बारे में और जंतु में कौन कौन सा हार्मोन होता है इसको पढ़ लीजिएगा, और पादप में कौन कौन सा हार्मोन है इसको पढ़िएगा। फिर इसके अलावा ऐच्छिक क्रिया और अनैच्छिक क्रिया, मतलब ऐच्छिक क्रिया में कौन कौन सा होता है, एक अनैच्छिक क्रिया, ठीक है। ऐच्छिक क्रिया मतलब जिसे आप स्वयं करें, जैसे हम लिख रहे हैं ये हमारा क्या है, एक ऐच्छिक क्रिया के अंतर्गत आएगा जिसे हम कर सकते हैं। लेकिन एक अनैच्छिक क्रिया जिसे हम न चाहते हुए भी वो आ जाता है, जैसे छींकना, तुरंत हम नहीं चाहते फिर भी छींक आ जाता है, ठीक है। तो जो जैसे हम यहाँ मच्छर काटेगा तो ऑटोमेटिक हमारा हाथ यहाँ इस वाले उंगली पर हाथ आ जाएगा, तो ये अनैच्छिक क्रिया मतलब अचानक अपने आप ये क्रिया हो जाता है, ठीक है। तो ऐसी क्रिया को अनैच्छिक क्रिया। तो आप ऐच्छिक अनैच्छिक में बस क्या क्रिया का अंतर पढ़ लीजिएगा, ऐच्छिक क्रिया और अनैच्छिक क्रिया में अंतर कितना है, ये दो नंबर का पेपर में आता है, ठीक है। फिर इसके अलावा जंतुओं में नियंत्रण एवं समन्वय के बारे में जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। अब देखिए अगले टॉपिक को यहाँ देखते हैं। जितने भी जीव विज्ञान के इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सभी टॉपिक और सभी प्रश्न आपको बता रहे हैं, इसको एक जगह नोट्स करके जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। प्रजनन यानी जंतु में प्रजनन कैसा होता है, पौधों में प्रजनन कैसा होता है उसके बारे में। फिर इसके अलावा इंपॉर्टेंट ये लिख लीजिएगा, लैंगिक प्रजनन और अलैंगिक प्रजनन के बारे में जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये सब पढ़ने के बाद इसके बाद परिवार नियोजन जो होता है, परिवार नियोजन के बारे में पढ़ लीजिए। और सबसे इम्पोर्टेंट ये है एच आई वी और एड्स के बारे में आपको जरूर पढ़ के ही बोर्ड के एग्जाम में जाना है, ठीक है। इन टॉपिकों को आप क्लियर कर लीजिए। फिर इसके अलावा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट आप यहाँ से चालू होता है अनुवांशिकता। अनुवांशिकता में क्या करना है कि मेंडल का योगदान क्या है, मेंडल ने किस मटर के पौधे पर प्रयोग किया था, तो ये आप याद रखिएगा, किस प्रकार से किए तो उसके बारे में आपको पढ़ना है। इसके अलावा वंशागति के जो नियम है, वंशागति के कौन कौन से नियम इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। और लिंग निर्धारण कैसे मेंडल अनुवांशिकता के नियम है, यानी मेंडल ने लिंग निर्धारण किस तरह किए, ये सभी मटर के पौधे के बारे में आप जरूर पढ़ के बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। यानी आप तो इसे याद ही रखिएगा, मेंडल का, मेंडल ने किस पे प्रयोग किया था, मटर के पौधे पे प्रयोग किया था, इसको जरूर आप पढ़ के जाइएगा, ठीक है। तो देखिए आपके जीव विज्ञान हुआ, जीव विज्ञान, इसके अलावा भौतिक विज्ञान, इसके अलावा रसायन विज्ञान, रासायनिक विज्ञान। देखिए ये जीव विज्ञान, भौतिक रसायन, इसके जितने भी इम्पोर्टेंट प्रश्न जहाँ से बनते हैं आपके बोर्ड के एग्जाम में, सभी टॉपिक आपको बता चुके हैं। उन्हीं टॉपिकों को आप हंड्रेड परसेंट क्लियर करके जाइए, आपका एक भी प्रश्न इस टॉपिक से बाहर नहीं आने वाला है, ठीक है। तो बस जितना टॉपिक बताएं संपूर्ण किताब का एक प्रकार का निचोड़ है, इसको आप जरूर हल करके जाइए। तो फ्रेंड्स देखिए आपको इसी प्रकार से प्रत्येक सब्जेक्ट का इम्पोर्टेंट टॉपिक प्रोवाइड कर देंगे, उन टॉपिकों को आप एक दो महीने में पढ़ लीजिए सभी टॉपिक को, और यही बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है, ठीक है। फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें। Thanks for watching.